बॉर्निंग जैसरी स्वामिनारायान एक्सरसाइज 4D उसमें do the sum in your notebook यह सीधी लाइन में है that one हम आज करेंगे आगे के जो है वो आपको प्रैक्टिस में घर पे करने हैं तो कर सकते हैं यह वाले हम अभी स्टार्ट करेंगे फ्रेस्ट वन हमें दिया है 3745 प्लस 241 तो देखो यह कहां तक जा रहा है 1000 तक और यह 100 तक हम क्या करेंगे अगर 1110 और यह 1 का प्लेस प्लेस के प्लेस वेल्यू के नीचे नमबर लिखेंगे देखो 3 कहां पे 1000 के प्लेस पे है 700 के 4 10 के और 5 1 के प्लेस के नीचे है देखो अब क्या करेंगे यह क्या है 241 1 के प्लेस पे क्या है 1 10 के प्लेस पे 4 और 100 के प्लेस पे 2 हमें क्या करना है एडिशन तो प्लस का साइन करेंगे और देखो स्टार्ट करेंगे 5 प्लस 1 6 easy 4 प्लस 4 8 अगर डाइरेक्ट नहीं हो रहा है तो हम करेंगे 1 2 3 4 1 2 3 4 अभी टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 and 8 देखो 7 प्लस 2 9 डाइरेक्ट हो ही जाएगा 8 and 9 देखो 1000 के प्लेस पे यहां पे 3 है यहां पे कुछ ने यह मिस 0 3 प्लस 0 3 आंसर क्या आया 3 क्या यह 3986 अभी नेक्स नेक्स वन क्या है 7140 प्लस 2851 देखो यह कहां तक जाती है प्लेस वेल्यू 1000 तक जाती है तो हम लिख देंगे 10,100 का प्लेस 10 का प्लेस और यह 1 का प्लेस देखो सीधे से नहीं होता है तो हम लास से सूरू करेंगे देखो 1 के प्लेस पे क्या है 0 10 के प्लेस पे 4 100 के प्लेस पे 1 और 1000 के प्लेस पे 7 addition करना है तो उसका symbol लिखेंगे again 1 के place पे क्या है 2 10 के place पे 5 यहाँ देखेंगे देखो 100 के place पे 8 1000 के place पे 2 हमें ध्यान रखना है place value के नीचे ही place value आनी चाहिए अभी total करेंगे 0 प्लस 2 2 4 प्लस 5 9 होगा डिरेक्ट नहीं होता है तो देखो 1, 2, 3, 4, plus 5 1, 2, 3, 4, 5 total करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 4 प्लस 5 क्या होगा 9 1 प्लस 8, 9 easy है देखो 1, 8 करना है तो 8 प्लस 1, 9 हुआ 7 प्लस 2 तो देखो कितना होगा 8 and 9 नहीं होता है तो फिर ऐसे करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 प्लस 2, 1 and 2 total करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 तो हमार आंसर क्या आया 9,992 हमें याद रखना है 1 के प्लेस के नीचे 1 का प्लेस आना चाहिए 10 के प्लेस के नीचे 10 का प्लेस 100 के प्लेस के नीचे 100 का और 1000 के प्लेस के नीचे 1000 का तो ही हमार आंसर क्या आएगा सही है do these sums in your notebook यह वाला करेंगे उसमें first one 4521 प्लस 3 123 प्लस 24 हम last में जैसे करते थे वैसे ही करेंगे देखो हम क्या करेंगे देखो यह कहां तक जाता है 1000 तक जाता है तो यहां 1000 प्लेस फिर 100 10 प्लेस and 1 प्लेस देखो मैंने क्या बोला था place value के नीचे place value लिखनी है देखो यहां one के place पे क्या है one 10 के place पे two hundred के place पे five thousand के place पे four देखो next क्या है 323 तो last से शुरू करेंगे क्योंकि हमें one के place पे क्या है three ten के place पे two hundred के place पे three देखो यहां पे क्या है twenty four one के place पे क्या होगा four और ten के place पे two अभी इसका plus करना है addition करना है देखो one plus three four four plus four eight देखो one two three four plus one plus one two and three अभी total करेंगे one two three four five six seven and eight देखो next क्या है two plus two plus two देखो one two one two one and two three time थे two अभी total करेंगे देखो one two three four five and six two plus two plus two कितना हुए six देखो next क्या है thousand hundred के place पे यहां पे क्या है five और यहां पे three यहां पे कुछ नहीं means zero देखो क्या करेंगे five one two three four and five plus three one two and three अभी total करेंगे one two three four five six seven and eight तो five plus three कितने हुए eight और देखो यहां पे four है नीचे कुछ भी नहीं means four तो क्या हो answer आया four thousand eight hundred sixty eight इसमें हमें क्या ध्यान रखना है देखो हमें ऐसे सीधी लाइन में दिये हैं तो हम ऐसे लिखेंगे बट क्या करेंगे place value के हिसाब से लिखेंगे one के place पे जो होगा वो one के place पे लिखेंगे ten के place वाला ten के place पे hundred वाला hundred and thousand वाला thousand तो ही हमारा answer क्या आएगा सही आएगा do these sums in your notebook यह वाला करेंगे उसमें first one four thousand five hundred twenty one plus three hundred twenty three plus twenty four हम last major से करते थे वैसे ही करेंगे हम क्या करेंगे देखो यह कहां तक जाता है thousand तक जाता है तो यहां thousand place फिर hundred 10 place and one place देखो मैंने क्या बोला था place value के नीचे place value लिखनी है देखो यहां one के place पे क्या है one 10 के प्लेस पे 2 100 के प्लेस पे 5 1000 के प्लेस पे 4 देखो next क्या है 323 तो last से सुरू करेंगे क्योंकि हमें 1 के प्लेस पे क्या है 3 10 के प्लेस पे 2 100 के प्लेस पे 3 देखो यहाँ पे क्या है 24 1 के प्लेस पे क्या होगा 4 10 के प्लेस पे 2 अभी इसका प्लस करना है एडिसन करना है देखो 1 प्लस 3 4, 4 प्लस 4 8 1, 2, 3, 4 प्लस 1 प्लस 1, 2 and 3 अभी टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 देखो next क्या है 2 प्लस 2, प्लस 2 1, 2, 1, 2, 1 and 2 3 टाम थे 2 अभी टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 2 प्लस 2, प्लस 2, कितना हुए 6 देखो next क्या है 100 के प्लेस पे यहाँ पे क्या है 5 और यहाँ पे 3 यहाँ पे कुछ नहीं में 0 देखो क्या करेंगे 5, 1, 2, 3, 4 and 5 प्लस 3, 1, 2 and 3 अभी टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 तो 5 प्लस 3 कितने हुए 8 और देखो यहाँ पे 4 है नीचे कुछ भी नहीं में इस 4 तो क्या हो अंसर आया 4868 इसमें हमें क्या ध्यान रखना है देखो हमें ऐसे सीधी लाइन में दिये है तो हम ऐसे लिखेंगे बट क्या करेंगे प्लेस वेल्यू के हिसाब से लिखेंगे 1 के प्लेस पे जो होगा वो 1 के प्लेस पे लिखेंगे 10 के प्लेस वाला 10 के प्लेस पे 100 वाला 100 and 1000 वाला 1000 तो ही हमार आंसर क्या आएगा सही आएगा नेक्स्ट है का H 10 का place T और 1 का place O यह हमारे mistake नहीं हो इसलिए लिखते हैं ताकि हम place value के हिसाब से लिख सकें देखो यहां पे 1 के place पे क्या है 2 10 के place पे 1 के place 7 10 के place 2 100 के place 4 and 1000 के place 7 देखो यहां पे next में 1 के place पे 0 10 के place 4 100 के place 3 and 1000 के place पे 1 यहां एडिसन का symbol देखो यहां 1 के place पे 1 then 10 के place पे 3 यह लिखा अभी चेक भी एक बार कर लेंगे देखो 1 का place ही है देखो 7 है yes 0 yes यह 1 यह अभी counting करेंगे देखो 7 प्लस 1 easy है 8 अभी next देखो 1 2 प्लस 4 1 2 3 and 4 प्लस 3 1 2 and 3 अभी total करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 देखो यहां पे क्या है 4 प्लस 3 यहां कुछ नहीं में 0 तो देखो 1 2 3 4 प्लस 3 1 2 and 3 अभी total करेंगे 1 2 3 4 5 6 and 7 4 प्लस 3 कितना आया 7 देखो 7 प्लस 1 8 तो हमार आंसर क्या आया 8,798 देखो next है यह वाला करेंगे 5,432 प्लस 3,210 प्लस 1,025 देखो यहां पे कहां तक जाता है 1000 तक है तो 1110 and 1 देखो अभी first यहां 1 के प्लेस पे क्या है 2 10 के प्लेस पे 3 100 के प्लेस पे 4 1000 के प्लेस पे 5 प्लस का सिम्बॉल देखो 1 के प्लेस पे 0 10 के प्लेस पे 1 100 के प्लेस पे 2 and 1000 के प्लेस पे 3 देखो यहां पे भी 1 के प्लेस पे 5 10 के प्लेस पे 2 100 के प्लेस पे 0 and 1000 के प्लेस पे 1 अभी addition करेंगे देखो 5 plus 2 plus 5 1, 2 1, 2, 3, 4 and 5 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 Next है 3 plus 1 plus 2 1, 2, 3, plus 1, plus 1 and 2 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 Next है 4 plus 2 1, 2, 3, 4, plus 2 1 and 2 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 Next है 5 plus 3 plus 1 1, 2, 3, 4 and 5 plus 3 1, 2 and 3 and plus 1 अभी टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 तो answer क्या आया? 9,667 Size है this one 8,231 plus 432 plus 23 plus 2 देखो हम क्या करेंगे? हमें आते ही है क्या करेंगे? 1 के प्लेस में जो है उस सब का क्या करेंगे? Addition करेंगे 1 उसके बाद क्या है? 1 and 2 plus 3 1, 2, 3, plus 2 1, 2 सारे के सारे लिए अभी टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 हमने क्या किया? देखो यहाँ पे जितने दिये थे वो सब का क्या किया? प्लस किया देखो हमने पहले क्या सिखा? 2 रोज थी फिर 3, अभी क्या आई? 4 रोज तो हम क्या करेंगे? यह सब का प्लस करेंगे हमने आता ही है देखो अब नेक्स क्या है? 3 1, 2, 3, plus 3 1, 2, 3, plus 2 1 and 2 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 देखो नेक्स है 2, plus 4 1, 2, plus 4 1, 2, 3 and 4 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 और देखो यह देखो 8 के नीचे कुछ नहीं इस 8 अगर आपको यहाँ पे नहीं हो रहा है कुछ mistake हो रही है तो यहाँ पे आप 0 लिक देना तो क्या होगा? कंट्यूजन नहीं होगा नेक्स देखते हैं यहाँ पे 4,242 प्लस 3,013 प्लस 1,122 प्लस 621 तो यह जो 1 के प्लेस पे सारे के हैं उसको क्या करेंगे? प्लस करेंगे तो देखो सबसे पहले क्या है? 1,2, प्लस 3 1,2,3, प्लस 2 1,2, प्लस 1 अभी क्या करेंगे? टोटल करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 देखो नेक्स देखो 4, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 2 सबसे फर्स 4 1,2,3,4, प्लस 1, प्लस 2 1,2, प्लस 2 1 and 2 अभी टोटल करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 and 9 नेक्स क्या है? 2, प्लस 0, प्लस 1, प्लस 6 देखो 1,2, प्लस 0 नहीं लेंगे फिर 1 प्लस 6 1,2,3,4,5 and 6 अभी टोटल करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 and 9 तो क्या आँसर आया? 9 देखो यहाँ पे 4, प्लस 3, प्लस 1 1,2,3,4, प्लस 3 1,2,3, प्लस 1 अभी टोटल करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 तो आँसर क्या आया? 8,998 नेक्स्ट पैन है Do this sum in your notebook पेज नमबर 33 पे उसमें this one 5,632 प्लस 2,101 प्लस 1,022 देखो हम क्या करेंगे? हम पता है 1 के प्लेस के नीचे 1 का प्लेस लिखना है तो 1 के क्या है? 1 के प्लेस पे यहाँ पे 2 10 के प्लेस पे 3 देखो यह लिख रहे हैं और 100 के प्लेस पे 6 1000 के प्लेस पे 5 यहाँ पे क्या है? 1 के प्लेस पे 1 10 के प्लेस पे 0 This 100 के प्लेस पे 1 1000 के प्लेस पे 2 प्लस दिस 1 के प्लेस पे 2 10 के प्लेस पे 2 This 0 प्लस 1 देखो अभी क्या करेंगे? टोटल काउंटिंग करेंगे देखो 2 plus 1 3, 3 plus 2 5, 4 and 5 देखो एस, 1, 2 plus 1 plus 1, 2 टोटल करेंगे 1, 2, 3, 4 and 5 देखो, next 3 plus 0 plus 2 तो क्या करेंगे, 1, 2, 3 plus 2, 1 and 2 1, 2, 3, 4 and 5 3 plus 2 कितना होगा? 5 देखो, this one 6 plus 1 7, easy है, direct ही हो जाएगा 5 plus 2 plus 1 1, 2, 3, 4, 5 प्लस 2, 1, 2, प्लस 1 टोटल करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5 6, 7 and 8 अंसर क्या आया? 8,755 देखो करेंगे, 2,354 प्लस 3,131 1,104 प्लस 2,310 33 नमबर के प्लेश पर देखो यहाँ पर, देखो, one के प्लेश पर क्या है? 4, और लिखेंगे 10 के प्लेश पर 5 100 के प्लेश पर 3 and 1000 के प्लेश पर 2 इसमें, one के प्लेश पर, one 10 के प्लेश पर, three 100 के प्लेश पर, one and 1000 के प्लेश पर, three प्लस का सिम्बल देखो, next 1 के place पे 4 10 के place पे 0 100 के place पे 1 क्या करेंगे प्लस करेंगे देखो यहां पे क्या है 0 1 के प्लेस पे 10 के प्लेस पे 100 के प्लेस पे 3000 के प्लेस पे 2 अब क्या करेंगे टोटल करेंगे 4 प्लस 1 5 5 प्लस 4 सीधा हो जाएगा 9 6 7 8 and 9 अधरवाइस क्या करेंगे देखो 1 2 3 4 प्लस 1 प्लस 4 1 2 3 and 4 टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 नेक्स देखो 10 के प्लेस पे 1 2 3 4 5 प्लस 3 1 2 and 3 अभी टोटल करेंगे प्लस 0 प्लस 1 अभी टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 देखो नेक्स क्या है 3 1 2 3 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 3 1 2 and 3 अभी टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 and 8 3 प्लस 1 प्लस 3 कितना आया 8 देखो नेक्स क्या है 1 2 प्लस 3 1 2 and 3 प्लस 1 प्लस 2 अभी क्या करेंगे टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 अंसर क्या आया 8 8999 पेज नंबर 34 में वर्ट प्रॉबलम है देखो सबसे फस्स क्या दिया है for the first show of circus 473 tickets were sold first show है उसकी कितनी tickets sold हो गई 473 tickets for the second show 525 tickets were sold second show की कितनी हुई 525 what was the total number of tickets sold तो हमें बताना है total number of tickets कितनी sold हुई मतलब बेची गई देखो first हमें कितनी दी है 473 first show में 473 tickets बेची उसके बाद second show में 525 हमें total पूछी है तो हम क्या करेंगे plus करेंगे और देखो always देखेंगे one के place के नीचे one का place अभी क्या करेंगे 3 plus 5 one two three four five plus three करेंगे one two and three अभी total करेंगे one two three four five six seven and eight three plus five eight देखो seven plus two one two three four five six and seven plus two one and two अभी total करेंगे one two three four five six seven eight and nine seven plus two nine अभी देखो next क्या है four plus five one two three four plus five one two three four and five अभी total करेंगे one two three four five six seven eight and nine और यहां पे हम लिखे भी तोटल नंबर अब टिकेट सोल्ड आर नाइन हंड्रेड नाइन्टी एट यह लिखना है अब कोबलर मेंडेड 23 सूस अन मंडे मंडे को कितने बना है 23 सूस 34 सूस अन ट्यूस्डे ट्यूस्डे को 34 and 22 सूस अन बैनस दे हाव मनी सूस डीड ही मेंडेड इन ओल हमें यह लिखना है कि सारे मिला के कितने सूस बनाएं देखो फर्स्ट क्या है 23 कब बनाएं उसने सूस अन मंडे तो मंडे मेड फिर उसके बाद ट्यूस देखो 34 कब बनाएं ट्यूस देखो प्लस 22 कब बनाएं वैनस देखो अभी टोटल करेंगे देखो 3 प्लस 4 1 2 3 प्लस 4 1 2 3 4 प्लस 2 1 & 2 अभी टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 & 9 तो अभी टोटल करेंगे 1 2 3 4 5 6 & 7 तो अभी टोटल कितने बनाएं मंडे ट्यूस देखो मिला कर 79 सूस मिला है तो हम क्या लिखेंगे 79 सूस ही वस मेड मिनाकसी कितने यह ओल्ड है 7 years her brother is 11 years old their mother's age is 21 year more than the sum of their age क्या बोला है their mother age is more than 20 year sum of their age means यह दोनों का sum मतलब के plus करके जो answer आएगा उससे 21 years more than how old his mother उसकी मदर कितना old है कितनी old है वो हमें बताना है देखो फर्स्ट हम क्या करेंगे समों सबसे first हम क्या करेंगे मिनाकçी कीज हमें क्या दी है 7 years और उसके ब्रदर की एज क्या दी है 11 हम क्या करेंगे फर्स्ट यह दोनों का total करेंगे तो 7 प्लस 1 8 easy हो जाएगा 1 मिनाक्सी और उसकी ब्रदर की एज हमें क्या मिली 18 अभी हमें क्या दिया है कि the sum of their age देखो यहाँ पे the mother's age is 20 years more than the sum of their age इन दोनों का total जो मिला है उससे उसकी mother की एज कितनी ज्यादा है 21 years तो अभी total करना पड़ेगा देखो यह 18 years हमें क्या मिला sum of their age means brother and मिनाक्सी की total age मिली और plus 1 21 क्यों क्या हमें बोला गया है यह जो age मिली है उससे 21 years ज्यादा है mother की age तो plus करेंगे तो मिल जाएगा तो देखो 8 plus 1 9 1 plus 2 3 easy तो mother की age क्या मिली हमें 39 तो यहां लिखेंगे her mother is 39 years old 30 तो यहां बादात है do